आज रेखा देवी की जिंदगी में सुकून है घर में शौचाले जो बन गया है कुछ दिन पहले यही रेखा देवी हाथ में लोटा लिये लोगों से नजरें बचाते खेतों की तरफ जाती थी शर्मिंदिगी के साथ साथ किसी अन्होनी का डर भी लगा रहता था शौच जै पर अब हालात बदल रही है स्वच्छ भारत मिशन के अंतरगत बने इन शौचालेयों ने रेखा देवी जैसी हजारों महिलाओं को रोज-रोज के डर और शर्मिंदिगी से आजादी दिलाई है अब मात्र 12,600 रुपए के सरकारी अनुदान के बदौलत हर परिवार शौचाले बनाने का सपना पूरा कर पा रहा है देवास नगरपालिक निगम ने स्वच्छ वारत मिशन के अंतरगत घर-घर शौचाले और सामुदाइक शौचालेयों का निर्मान कर निकाय को खुले में शौच से मुक्त बनाया है इसके साथ ही सामुदाएक शौचालेओं की रोजाना साफ सफाई भी कराई जा रही है जिससे बीमारिया ना फैल सके निकाय को खुले में शौच मुक्त कर नगरपालिक निगम देवास ने रेखा जैसी कई महिलाओं को सम्मान दिलाया है